अब आगे रणविजय भागा भागा उससे फार्मेसी में आता है और जल्दी से पाखी के पास रुक जाता है। वो पाखी के चेहरे पर हाथ रखते हुए, पाखी बच्चा क्या हो गया, अब ठीक हो आप? फिर से बेहोश कैसे हो गए मुझे बताइए, कहीं आपको कोई चोट तो नहीं लगी, कहीं आपको हट हो रहा है क्या? पाखी हैरानी से रणविजय को देखती है। उनकी उसके कॉनिंग उसने अभी तक किसी को नहीं बताया था कि वो गिर चुकी है, तो फिर उसके हबी को कैसे पता चल गया? क्या हो गया, तुम मुझे इस तरह से क्यों देख रही हो? यही सोच रही हो ना कि मुझे कैसे पता चला? वो इसलिए क्योंकि मेरे गार्ड्स ने मुझे बताया जो तुम्हारी सुरक्षा के लिए लगाए हुए थे मैंने। रणविजय पहले ही उसकी आंखों के सवाल को समझकर जवाब दे देता है, जिससे पाखी बस अपनी आंखें हमें चिपक देती है। फिर वह उसे डॉक्टर की तरफ मोड़ते हुए, डॉक्टर बताइए इनका क्या हुआ है? जी आप कौन, आप पाखी के क्या लगते हो? पति रणविजय सिंह शेखावत, पाखी का पति। डॉक्टर कंफर्म करने के लिए बाकी की तरफ देखती है तो आंखें अपना सर हम हिला देती है। तो अब जाकर डॉक्टर उनको देखते हुए हैं, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस प्रॉपर रेस्ट लेने की वजह से इन्होंने बेहोश हो गई और कोई बात नहीं है, मैं मेडिसिन लिखकर दे रही हूँ, आप इनको टाइम टू टाइम देना और इनका बहुत ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखना। ये बोलकर वह उसको कुछ विटामिन और कुछ टैबलेट्स के नाम लिखकर दे देती है। रणविजय हम इस राह लाता है और उसकी अपनी गोद में उठाकर वहां से लेकर चला जाता है। मोहित डॉक्टर को देखते हुए अंडरस्को, आपने उसे क्यों नहीं बताया जो हमें बताया था? डॉक्टर से पहले माही उसकी बात का जवाब देते हुए, क्योंकि भाभी नहीं चाहती थी, उन्होंने डॉक्टर का हाथ पकड़ लिया था जब उन्होंने पूछा था, इसीलिए। मोहित उलझन के साथ, लेकिन ऐसे कैसे, आखिर वो उन्हें क्यों नहीं बताना चाहती, उन्हें भी तो जानने का हक है। बेवकूफ़ हो सकता है कि वो उनको ना बताना चाहती हो, अभी के लिए उनको किसी और तरीके से बड़ा सरप्राइज देकर बताना चाहती हो। हाँ वैसे बात में दम तो है तुम्हारी छोटी लड़की। माही मुंह बनाते हुए अंडरस्को, मैं छोटी लड़की नहीं हूँ, मैं पूरे बाईस साल की हूँ। मोहित उसके कंधे पर हाथ रखते हुए, और मैं पच्चीस साल का, तो मेरे लिए तो तुम छोटी लड़की हुई ना। माही स्कूल चढ़ाते हुए अंडरस्को, जी दादाजी, यह बोलकर वो वहां से भाग जाती है तो उसके पीछे मोहित भी आ जाता है। रुको शैतान लड़की, अभी तुम्हें बताता हूँ कि मैं दादरी हूँ या फिर कुछ और, रुको तुम। इक्वल्स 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 सुमन अपने रूम में बेसुध से बैठी हुई थी, ना तो उसको कुछ किसी चीज़ का होश था और ना ही किसी चीज़ का मलाल। वो बस एक तक सामने देख रही थी जहां पर कुछ नहीं था सिवाय दीवार के। तभी उसे रूम का गेट खुलता है और वहां से शेखर अंदर आता है, जिसके हाथ में एक सूप का बाल था। वो उसे कटोरा को लाकर उसके साइड टेबल पर रखता है और सुमन के सामने बैठ जाता है। चलिए खाने का समय हो गया, मुंह खोलिए, हम आपको खिलाते हैं।
ये बोलकर वह उसे चम्मच से सूप उसके मुँह के पास लेकर जाता है। सुमन मुँह नहीं खोलती, वह बस एक तक उसके बार को देख रही थी। शेखर उसके चेहरे को अपने चेहरे की तरफ़ करता है और उसको फिर से मुँह खोलने को बोलता है। इस बार सुमन मुँह खोल लेती है। ऐसे ही करके शेखर उसको पिला देता है और उसके बाद उसको मेडिसिन देकर अच्छे से बेड पर सुलाकर बाहर आ जाता है।
जैसे ही बाहर आता है तो बाहर वंश था पंच को देखकर शेखर जिसने अभी तक खुद को संभाल रखा था वो बिल्कुल टूट जाता है तो उसके गले से लग जाता है और बच्चों की तरह रोने लग जाता है। मुझे नहीं देखा जाता उसको इस हालत में, मुझे मेरी वही सामान पसंद है जो मुझे हर वक्त टूटती थी, हर वक्त मुझे लड़ाई करती थी। यह सुमन मुझे नहीं पसंद, प्लीज़ भाई मुझे मेरी सुमन लौटा दो, मुझे अब उसकी यह हालत हो और नहीं देखी जाती, अब कुछ करिए ना, सुमन को वापस लेकर आई ना।
वंश भी अपने भरे हुए गले से अंडरस्को, मुझे माफ कर दो शेखर, लेकिन मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता। हमने कितनी कोशिश की कि सुमन को फिर से पहले जैसे ज़िंदा दिल बन सके, लेकिन देखो ना कुछ भी ऐसा नहीं आ रहा। न जाने उसने खुद को कौन से पिंजरे में बंद कर लिया है जिससे वह निकल ही नहीं रही। हम पिछले एक महीने से उसको सही करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि वह खुद ही ठीक नहीं होना चाह रही।
अब नमन को गुस्सा आ जाता है, वो गुस्से में अपनी मुट्ठी ज़ोर से करते हुए मिल जाने दो मुझे उसे नमन सिसोदिया को, फिर मैं उसे बताता हूँ कि मैं क्या चीज़ हूँ, समझ अकेली नहीं है। उसने उसे अकेली समझकर इतना सदा टॉर्चर करने की हिम्मत की, लेकिन अब न जाने कहाँ से छुप गया है। पिछले एक महीने से उसकी तलाश कर रहा हूँ लेकिन वो है कि मिलता ही नहीं। जब शेखर और वंश को सुमन मिली थी तो कांच की वजह से सुमन के गले में बहुत सारे कष्ट लग गए थे, जिस वजह से उसकी आवाज़ पर फर्क पड़ा था और वह लगभग दो हफ्तों तक कोमा में भी थी। लेकिन जब वो उसे हफ्ते के बाद कोमा से बाहर आए सभी बहुत खुश हो गए, लेकिन ये समझ अलग थी, इसमें ना जान थी ना जीने की कोई इच्छा, बिल्कुल किसी जिंदा लाश की तरह थी। न जाने नमन ने उसके साथ आखिर ऐसा क्या कर दिया था, इस वजह से आज को इस हालत में है। लेकिन इतना जरूर था कि जिसने सुमन जैसी इतनी मजबूत लड़की को छोड़ दिया वो पक्का कुछ ना कुछ बड़ा होगा और उसके अपना से रिलेटेड ही होगा। इक्वल्स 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 मानव के अस्पताल में मानव अपने एक पेशेंट को चेक कर रहा था जो कि कोई 22-23 साल की लड़की थी जो कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट दिखा रही थी। वो जानबूझकर मानव के करीब आने की कोशिश कर रही थी। मैंने तो यह चीज़ नहीं नोटिस की लेकिन बाहर नोटिस कर ली थी। यह कोई और नहीं खुशबू दी खुशबू दंदन आते हुए अंदर आती है और मानव को उस लड़की से एक झटके में अलग कर देती है। मानव बेचारा खुद ही सदमे में था कि अभी अभी क्या हुआ, वो बस अपनी बीवी को देख रहा था जिसके भाग दो मिनटों में बदल जाते थे। ए लड़की मेरे हस्बैंड को देखकर लार टपकाना बंद कर वरना तेरा मुंह तोड़ दूंगी, समझी? यह सिर्फ मेरा बंदा है खुशबू का और मैं इनकी बंदी हूँ, समझी? अगर तुमने हम दोनों के बीच में आकर गुलू गुलू करने की कोशिश की ना तो तुझको मैं तो हूँ ही नहीं बल्कि सीधा ठोक दूंगी। एस ये बोलकर वो मानव का हाथ पकड़कर उसको वहाँ से लेकर चली जाती है। मानव बेचारे को अपनी सफ़ाई देने का मौका ही नहीं मिला, उससे पहले ही उसकी हिटलर बीवी ने उसको खींच लिया था। खुशबू उसको लेकर उसके केबिन में आ जाती है और सीधा उसको गेट पर ही धक्का देकर उसके होठों को अपने होठों पर रख लेती है और बहुत ही पैशन के साथ किस करने लग जाती है। मानव इस चीज़ का आदी हो चुका था, वह भी सब कुछ भूल कर उसको किस करने लग जाता है। काफ़ी देर तक वो दोनों एक दूसरे को ऐसा ही किस करते रहते हैं। इस किस में जहाँ मानव का प्यार था तो वहीं पर हमारी खुशबू का अग्रेशन था। काफ़ी देर बाद वो दोनों एक दूसरे को फ़ोटो को छोड़ते हैं। खुशबू मानव को देखते हुए, आप इतने ज़्यादा हैंडसम हो कि मेरा तो मन ही नहीं करता आपको कहीं छोड़ने का। जैसे हम लड़कियाँ मंगलसूत्र पहनकर हम बता सकती हैं कि हम शादीशुदा हैं का, वैसे आप लड़कों के लिए कोई रूल नहीं बनाकर जिससे लड़कियाँ आपको ताड़ना बंद कर दे। ये बात खुशबू ने बहुत ही क्यूट हुए में कही थी, जिसको देखकर मानव का दिल साफ हो जाता है। वह प्यार से उसको अपनी बाहों में जानता है और हॉस्पिटल से बाहर बाहर अपने घर की ओर चल पड़ता है। जैसे ही मानव घर में पहुंचता है तो हैरान हो जाता है। उसके सामने मानी खड़ा था जिसने शेरवानी पहन रखी थी, वही उसके साथ एक लड़की थी जिसने शादी का जोड़ा पहन रखा था। वो दोनों को देखकर अच्छे से पता चल रहा था कि उन्होंने अभी अभी शादी की है। ये ये सब क्या है मनी? मनी पीछे मुड़कर अपने भाई को देखा है और सीधा सपाडोलास में, भाई हमने शादी कर ली। हाँ वो तो ठीक है, लेकिन इस तरह से अचानक कैसे? कुछ चीज़ अचानक ही होती है भाई, जिसका कोई भी अंदाज़ा नहीं लग सकता। ये बोलकर उसकी तरफ अपने कदम बढ़ाता है। साथ ही साथ वो लड़की भी जैसे ही खुशबू उसे लड़की को देखा है तो वो और ज़्यादा हैरान हो जाता है। तुम तुम यहाँ पर इस तरह से और यह शादी, तो आखिर कौन है ये लड़की और क्यों पाखी ने मना कर दिया? रणविजय को अपनी हेल्थ के बारे में बताने से जानेंगे हमारे आगे आने वाले चैप्टर से। मुझे पता है दोस्तों कि आपको यह मेरे चैप्टर थोड़े से बोर लग रहे होंगे, लेकिन कल और परसों मैं बहुत बड़ा बम बोले जा रही हूँ। आप किस करना आई हो मेरा ये बात आपको ज़रूर पसंद आएगा, तो इंतजार में रहना। हमारी कल के चैप्टर में मिलते हैं बहुत जल्द। अब आगे खुशबू के इस तरह से बोलने से दोनों का ध्यान खुशबू और उस लड़की पर जाता है जो कोई कोई और नहीं बल्कि काजल थी। काजल भी जब खुशबू की आवाज़ सुनती है तो वह भी हैरान हो जाती है। वह भी हैरानी से खुशबू के चेहरे को ही देख रही थी। दीदी आप आप यहाँ पर कैसे? खुशबू यह मेरा ससुराल है, इसीलिए मैं यहाँ पर हूँ, लेकिन तुम बताओ तुमने शादी कर ली क्या? सुमन को इस बारे में पता है? सुमन का नाम सुनकर काजल की आंखें बड़ी बड़ी हो गई, जिस चीज़ को मानी और मानव दोनों ही नहीं लौट कर लिया। मानव खुशबू की तरफ देखते हुए, काजल और सुमन का क्या संबंध है? खुशबू जो इसके शादी के बारे में सुमन को पता होना चाहिए था।
खुशबू उसकी तरफ देखते हुए वह इसीलिए क्योंकि सुमन और काजल कजिन सिस्टर है।
खुशबू की यह बात सबके ऊपर एक नया बम फोड़ गई थी। वह हैरानी से काजल को देख रहे थे। वह अपना सिर नीचे कर लेती है। खुशबू को न जाने कुछ सही सा नहीं लगता। वह उसके पास आती है और उसको अपने गले से लगाते हुए, मुझे अच्छे से पता है कि अगर तुमने बिना किसी को कुछ भी बताएं इतना बता कदम उठाया तो इसके पीछे वजह जरूर कोई बड़ी होगी, इसलिए मैं तुमसे पूछकर तुम्हारे दिल को और ज्यादा मायूस नहीं करूंगी। हाँ, बस इतना कहना चाहूंगी, जो भी बात है वह जल्द से जल्द सुमन को बता दो। तुम्हें पता है ना कि अगर उसको बाद में किसी और से पता चला तो उसको बहुत ज्यादा हर्ट फील होगा। काजल अपनी आंसू भरी आंखों को झपका देती है तो खुशी उसके आंसुओं को पूछती है और थोड़ा सा नौटंकी करने के अंदाज में, वैसे एक चीज के लिए तो मैं अपने देवर को शुक्रिया बोलूंगी क्योंकि मैं इस बड़े से घर में बहुत ज्यादा बोर हो रही थी, लेकिन तुम्हारे आने से मेरी वह बोलिए तो चली जाएगी और अब मैं तुम्हारी जेठानी हूँ तो तुम पर हुक्म चलाने का भी मेरा पूरा पूरा अधिकार है। एक्स खुशबू इतराते हुए कहती है तो काजल पर चेहरे पर हल्की सी स्माइल आ जाती है। तभी मानव उसके पास आता है और उसके सिर पर हल्की सी चपत मारते हुए, ज्यादा ख्याली पुलाव पकाने की जरूरत नहीं है, अगर तुम्हें मेरी प्यारी सी गुड़िया पर हुक्म चलाने की कोशिश की ना तो फिर देख लेना मैं तुम्हारा क्या हाल करता हूँ। अरे वाह भाई वाह, अपनी गुड़िया के आते ही अपनी बीवी को भूलकर यह कहाँ का इंसाफ है, मुझे इंसाफ चाहिए माय लव। यहाँ पर कोई कोर्ट कचहरी नहीं है जहाँ पर आपको इंसाफ मिलेगा, बल्कि कि अगर आपको इंसाफ चाहिए तो तीन दोनों का इंतजार कीजिए क्योंकि शनिवार और रविवार को कुछ बंद रहेगा। आपकी सुनवाई सोमवार को होगी तो चाहिए सोमवार को अपनी पूरी फाइल लेकर आई। काजल अब खुलकर हंसने लग जाती है। उसको इस तरह से खुलकर हंसना देखकर सबके चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल आ जाती है। वही सबसे ज्यादा तो मनी के चेहरे पर, वह भी एक संतुष्टि से मुस्कुरा देता है। अंडरस्कोर पाखी जो कि अपने कमरे में मिरर के सामने खड़ी थी, वह अपने फ्लैट टमी पर हाथ फैला रही थी। ना जाने उसके चेहरे पर एक अलग सी चमक और उसकी आंखों में बहुत ज्यादा प्यार था जो सिर्फ और सिर्फ रणविजय के लिए था। मुझे यकीन नहीं होता कि आप हमारी जिंदगी में आने वाले हो, मतलब मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैं तो खुद बच्चों की जिंदगी जीती थी, मुझे कहाँ पता था कि मेरे अंदर एक नन्ही सी जान पड़ रही है जो कि मेरी और रणविजय के प्यार की निशानी है। जी हाँ, आपका अंदाजा बिल्कुल सही था, हमारी प्यारी सी पाखी प्रेग्नेंट है। उसने डॉक्टर को भी इसीलिए बताने से मना किया था क्योंकि वह इतनी बड़ी खुशखबरी खुद अपने मुंह से जल्दी चेक को सुनाना चाहती थी। तभी कमरे में रणदीजय आता है जिसके चेहरे पर कोई भी पाप नहीं थी। वह जब बाकी को देखा है तो उसके चेहरे पर एक अजीब सी चमक आ जाती है। वह उसके पास आता है और पीछे से उसको अपने गले से लगाकर उसके पेट पर रख हाथों पर अपने हाथ रख लेता है। क्या कर रहा है मेरा बच्चा ऐसे आईने में खुद से ही बातें। पाखी को नचाने आज सजन विजय से क्यों शर्म आ रही थी। जब रणविजय ने उसको पकड़ा तो बाकी के दिल में अजीब सा शोर होने लगा। शायद उसको अपने इन एहसासों की समझ आ गई थी। वह उसके चेहरे पर छाया की लाली आ जाती है।
ओल्ड ओल्ड मैन। पाखी बस इतना ही कह पाती है। रणविजय उसके चेहरे की लाली को देखकर समझ आता है कि वह पक्का शर्मा नहीं है। ये देखकर उसके चेहरे पर भी एक जंग जीतने वाली मुस्कान आ जाती है। वह उसके बालों को एक साइड आता है और उसको गले पर किस करते हुए, क्या ओल्ड मैन पाखी बोलो क्या हो गया? पाखी बेचारी उसके इस प्यारे से टॉर्चर से कैसे ऊपर पाती हो अपनी आंखें बंद कर लेते हैं, जल्दी से उसकी गर्दन पर प्यारी सी किस करने लग जाता है। साथ ही साथ वह हल्के हल्के से अपने दांतों से उसकी गर्दन को जब आ रहा था, बिल्कुल किसी कैंडी के जैसे। तभी रणविजय का फोन पर एक मैसेज आता है जिसे सुनकर रणविजय सूख जाता है और बाकी को देखा है जिसकी हालत वह सदा मैसेज हो चुकी थी, वह उसकी हालत को देखकर हल्का सा मुस्कुरा देता है और फिर उसे फोन को देखा है जिसको देखकर ही उसके चेहरे पर एक अजीब तरह की मुस्कान आ जाती है। पाखी आप जल्दी से तैयार हो जाए, फिर हमें एक जगह पर चलना है, एक बहुत बड़ा सरप्राइज है आपके लिए। पाखी हैरानी से उसकी तरफ देखते हैं, सरप्राइज वह भी मेरे लिए, वह क्या है ओल्ड मैन प्लीज बताएं ना। जाना जब बोला है कि सरप्राइज है तो मैं वह बता कैसे सकता हूँ, बस इतना पता है कि आप उस सरप्राइज को पाकर कभी नहीं भूल पाओगी, तब आओ जल्दी से तैयार हो जाओ। पाखी बहुत खुशी से वर्षों में चली जाती है। आज के लिए उसने बहुत ही खूबसूरत सी मरून कलर की साड़ी जूस की थी, उसके साथ उससे कोई भी मेकअप नहीं किया था, बस माथे पर छोटी सी बिंदी, आंखों में काजल, फोटो पर लिप कलर और कानों में छोटे से डायमंड के स्टड। पाखी उसे सादगी में भी बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। इतनी किरण विजय की नस्लें ही उससे नहीं हट रही थी। वह उसके पास आता है और उसकी आंख से काजल निकालकर उसके कान के पीछे लगाते हुए, जितना आज का दिन स्पेशल है उतनी ही स्पेशल आप लग रही हो, मुझे उम्मीद है कि सच में आज का दिन तुम कभी नहीं भूल पाओगी। पाखी भी हल्का सा मुस्कुरा देती है और उसकी कोट को सही करते हुए, मेरे पास भी आपको बताने के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है, आई होप मेरा सरप्राइज भी आपको बहुत पसंद आएगा और शायद आप भी उसे सरप्राइज को जिंदगी भर नहीं भूल पाओगे। रणविजय बहराइच से बाकी की आंखों में देखता है जैसे बहुत समझना चाह रहा होगा कि आखिर पाखी किस सरप्राइज की बात कर रही है, लेकिन फिर वह उस चीज को हम जाने देता है, उसका हाथ पकड़ता है और उसको कार में बिठाकर एक जगह की ओर बढ़ जाता है। ओल्ड मैन आपका क्या रिएक्शन होगा जब आप जानेंगे कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, आपकी और मेरे प्यार की निशानी मेरे पेट में बढ़ रही है और इससे ज्यादा बड़ी बात मैं आपसे प्यार करने लगी हूँ। कर चलते हुए रणविजय को देखकर पाखी अपने मन ही मन में अपने सपने बन रही थी कि वह जब रणविजय को बताएगी तो उसके चेहरे पर कैसे भाव होंगे, क्या वह बहुत सारा खुश हो जाएगा। उन दोनों के सफर जल्दी खत्म हो जाता है। थोड़ी ही देर में वह दोनों एक बहुत ही सुंदर सी जगह पर पहुंच जाते हैं जो कोई और नहीं वही रणविजय का घर था जो कि पहाड़ी के ऊपर बनाया गया था। आज इस घर की खासियत ये थी कि इसको बहुत ही ज्यादा सुंदर तरीके से बनाया गया था। पाखी को सारी जगह देखती है और फिर रणविजय की तरफ देखकर एक बड़ी सी स्माइल उसको देते हुए, ओरिजिनल ये सब कुछ कितना खूबसूरत है, क्या ये सब आपने मेरे लिए किया?
रणविजय हाँ मैसेज दिला देता है तो पड़ी उसके गले से लग जाती है। रणविजय भी उसको अपनी बाहों में कसकर थाम लेता है, इतना कि बाकी की सांस ही बंद होने वाली थी। वह हल्का सा उसके सीने पर मरते हुए, ओल्ड मैन, क्या मेरी सांस बैन करने का इरादा है क्या जो आपने मुझे इतनी ज़ोर से अपने गले से लगाया? अगर तुम्हारी सांस बंद कर दी ना तो तुम्हारे साथ मेरी साँसें बंद हो जाएगी, तो आगे से कभी यह शब्द अपनी जबान पर भी मत लेकर आना कि मैं तुम्हारे साथ बंद करना चाहता हूँ। रणविजय के ये चाँद बोल ही पाखी के दिल में हज़ार शोर करने के लिए काफ़ी थे। वह प्यार से मुस्कुरा देती है और सनबीजी के हाथ में अपना हाथ दे देती है। रण दीजिए उसे लेकर अंदर आता है और सीधा गार्डन एरिया में चला जाता है, जहां का व्यू बहुत ज़्यादा खूबसूरत का, क्योंकि वहां से पहाड़ी के नीचे का सारा इलाका दिखता था। वहाँ बीच बीच डिनर टेबल का इंतज़ाम किया गया था, जिसको देखकर पाखी के चेहरे पर फिर से मुस्कान आ जाती है। वह रणविजय के साथ वहाँ पर जाती है। रणविजय उसे वहाँ पर बिठा देता है और उसे क्यों खाना सर्व करता है और फिर अपने हाथों से ही खिला है। बाकी इस पूरे समय को एंजॉय कर रही थी। तभी रणविजय उसको खाना खिलाने के बाद उसे पहाड़ी के ऊपर ले आता है और पीछे से उसको गले से लगाकर बिल्कुल उसे पहाड़ी के सीधे के ऊपर खड़ा हो जाता है। तुम कितनी खुश हो पाखी? रणविजय का सवाल शंकर पाखी अपनी चमकती हुई आँखों से अपने सर को पीछे कर कर रणविजय को देखते हैं और फिर एक बड़ी वाली मुस्कान देते हुए, मैं आज बहुत बहुत खुश हूँ, आपको पता है मेरी ज़िंदगी में एक साथ इतनी खुशियाँ कभी नहीं आई। आप मुझसे इतना प्यार करते हो, मेरी फैमिली मुझे इतना प्यार करती है और तो और अब तो माँ बाबा भी तुम्हें सब प्यार करते हैं पाखी, तुम्हें सबका प्यार मिलता है, अपने मायके वालों का, अपने ससुराल वालों का, अपने पति का, अपने दोस्तों का, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको ये प्यार नसीब नहीं होता। पाखी सुन विजय की तरफ़ देखती है तो रणविजय का चेहरा अब पूरी तरह से भावहीन हो चुका था। वह उसके चेहरे को देखते हुए, अब कहना क्या चाहते हो ओल्ड मैन? अचानक से रणविजय की आँखों में गुस्सा पर आता है। वह उसको खुद से अलग करता है और उस पहाड़ी से धक्का दे देता है। पाखी गिरने के डर से अपनी आँखें बंद कर लेती है। अब आगे पाखी ने अपनी आँखों को पूरी तरह से कस लिया था, उसकी साँसें निकलने को तैयार थी, लेकिन तभी रणविजय उसका हाथ पकड़ लेता है। पाखी अपनी आँखें खुलती है तो वह वहां पहाड़ी के ऊपर बिल्कुल छोड़ गई थी। उसका हाथ धनविजय ने पकड़ रखा था। अगर रणविजय उसका हाथ छोड़ता तो वह पक्का नीचे गिर जाती। आप ये कैसा मज़ाक कर रहे हो? मुझे यह मज़ाक बिल्कुल पसंद नहीं आया। मुझे ऊपर खींची, मुझे डर लग रहा है। रणविजय शैतानी मुस्कान के साथ अंडस्को, दर दर क्या होता है अभी तक तुमने जाना ही नहीं पाखी राठौर, अभी तो बहुत कुछ फंस करना है तुम्हें और तुम अभी से ही डरने लगी। पाखी उसका इस तरह से बोलना समझ नहीं पाती तो उसकी तरफ़ देखते हुए अंडस्को, आखिर मैंने ऐसा क्या किया है जो आप मुझे इस लहजे में बात कर रहे हो और मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हो, आखिर मेरी गलती क्या है?
रणविजय उसे ऊपर खींच लेता है, वह सीधा आकर रणविजय के सीने से टकरा जाते हैं। रणविजय उसके बालों में को कसके अपनी मुट्ठी में पकड़ता है और उसके चेहरे को अपने चेहरे के सामने करते हुए, तुम्हारा ही कसूर है पाखी राठौर, तुम्हारा ही कसूर है, क्योंकि तुम्हारी वजह से हुआ जो ये सब कुछ हो रहा है। पाखी जिसकी आँखें दर्द से बंद हो गई थी, लेकिन जब वह रणविजय की बात सुनती है तो वह अपनी आँखें खोल देती है और उसकी तरफ़ देखते हुए, आखिर मैंने ऐसा भी क्या कर दिया जो आप मेरे साथ इस तरह से जानवरों जैसा व्यवहार कर रहे हैं और क्या आप मुझको बार बार पाखी राठौर बोल रहे हो? आप भूल गए क्या हमारी शादी हुई है? मैं पाखी राठौर नहीं, पाखी शेखावत हूँ, पाखी रणविजय शेखावत। रणविजय फिर से हंसता है और उसके बालों पर अपनी पकड़ को कसते हुए अंडस्को मज़ाक अच्छा कर लेती हो पाखी, तुम्हारी वजह से ही तो शुरू हुआ, तुम्हारी वजह से तुम्हारे उस सो कॉल्ड भाई जो मेरी प्यारी सी गुड़िया की ज़िंदगी में आया उसको अपने चक्कर में फंसाया और अब पूरे परिवार मेरी छोटी सी गुड़िया से नफरत करता है। पाखी की आँखें हैरानी से अपनी आँखें बड़ी करते हुए अंडस्को, क्या रोशनी और भाई आप आप झूठ बोल रहे हो? मेरे भाई ऐसा नहीं कर सकते, उनकी भी एक बहन है, उनको अच्छे से पता है कि अगर वह रोशनी के साथ कुछ करेंगे तो मेरे साथ भी हो सकता है। तुम्हारे माने या ना माने से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि मुझे इन सबसे कुछ भी लेना देना नहीं है। मुझे बस इतना पता है कि मेरी बहन की ज़िंदगी खराब करने वाली तुम हो पाखी, तुम्हारी वजह से मेरी बहन जो प्रेग्नेंट है, जिसको इस समय अपने पूरे परिवार की ज़रूरत है, उसके इस परिवार ने उसे अपना मुँह फेर लिया। तुम्हारी वजह से तुम्हारे भाई ने मेरे पापा की बेइज्जती की, मेरे चाचा की बेइज्जती की और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी इसमें गलती नहीं है। ये बोलकर वह उसके बालों को बहुत ही तेज झटका के साथ छोड़ना है, जिससे पाखी लड़खड़ा जाती है, लेकिन वह टेबल का सहारा लेकर सही से खड़ी हो जाती है और रणविजय को देखते हुए अंडस्को, तो आप क्या चाहते हो रणविजय? मुझे इस तरह से यहाँ लाना, फिर मुझे इस तरह से ट्वीट करना, बताए आप क्या चाहते हो मुझसे? रणविजय उसकी तरफ़ उड़ता है और उसको देखते हुए, वही जो मेरी बहन इस समय महसूस कर रही है, तुम्हें तो खाना खिलाने के लिए मेरी माँ है, तुम्हारी फ़िक्र करने के लिए तुम्हारी अपनी माँ है, तुम्हारा ख्याल रखने के लिए तुम्हारा पति है और तुम्हें एंटरटेन करने के लिए तुम्हारे दोस्त हैं, लेकिन मेरी रोशनी, मेरी गुड़िया के पास कोई नहीं है, कोई नहीं है, वह प्रेग्नेंट है, उसको सबके प्यार की ज़रूरत है, लेकिन कोई नहीं है उसके पास, ना उसके पास माँ है जो उसका ख्याल रखती है और ना ही उसके पास अपनी माँ है जो उसके होने वाले बच्चे के लिए ढेर सारी गिफ्ट भेजेगी और नहीं। मैं जिसको हाथ में वह रिक्शा का धागा बनती थी कि मैं उसकी रक्षा करूँगा, लेकिन देखो ना सिर्फ़ तुम्हारी वजह से, तुम्हारे भाई की वजह से मैं मजबूर हो गया।
ये बोलते हुए रणविजय की आंखें लाल हो जाती है जैसे वह अपने आंसुओं को आने से रोक रहा था। फिर वह पाखी को बहुत ही नफरत भरी निगाहों से देखते हुए, इन सब की वजह मैं हूँ, अगर मैं तुमसे प्यार ना करता, तुम्हें पाने की हसरत ना रखता तो तुम्हारा भाई जो खुद को तुम्हारा सबसे रक्षक भाई कहलाता है ना, वह भी मेरी बहन की जिंदगी में ना आता। मेरी गुड़िया फिर से हंसती मुस्कुराती, सब उसे प्यार करते, मैं उसे नजरों से बेकार था और उसके होने वाले बच्चों को तो मैं बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा खुश रखता। पाखी बस अपनी मरी हुई आंखों से उसकी तरफ देखती है। जन पीछे जब पाखी की आंखों में आंसू दिखता है तो वह उसके पास आ जाता है और उसके चेहरे को अपने हाथ में ले लेता है और उसके आंसुओं को अपने अंगूठे की मदद से साफ करने लग जाता है। पाखी को लगता है कि उसका ओर में वापस आ गया। वह उसको हक करने के लिए जैसे ही अपने हाथ बढ़ाती है कि तभी रणविजय फिर से अपने शब्दों के बाण चलाते हुए, यह आंसू कभी मुझे तुम्हारी आंखों में से आंसू बिल्कुल अच्छे नहीं लगते थे। मेरा मन होता था कि जिसकी वजह से तुम्हारी आंखों में आंसू आए हैं मैं उसकी जान ले लूं, मैं उसको कहीं गाना छोड़ूं, लेकिन देखो तुम्हारे भाई ने मुझे कैसा बना दिया। आज मुझे सुकून पहुंच रहा है तुम्हारे आंखों में आंसू देखकर, मेरे दिल को ठंडक पहुंच रही है तुम्हारी इन प्यारी सी खूबसूरत सी आंखों में नमी देखकर। फिर वह उसके चेहरे को अपने हाथों से झटक कर देता है और पाखी से दो कदम पीछे मुड़ाता है। तुम्हें पता है मुझे कभी किसी चीज़ का रिग्रेट नहीं हुआ, मैंने जो भी किया वह सब कुछ सही था, सब कुछ प्लान के हिसाब से था, लेकिन तुम्हारा मेरी जिंदगी में आना मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा रिग्रेट था। उस दिन को कुछ तो हम जिस दिन तुम इस दुनिया में और हमारी जिंदगी में आई, मैं उस पल को कोसता हम जिस पल तुम्हारी माँ ने तुम्हें मेरी गोद में दिया, मैं उस पल को अब सोचता हूँ जिस पल मेरा दिल तुम्हारे लिए पहली बार धड़का था, और मैं उस पल को कभी नहीं भूल सकता जिस पल तुम्हारी वजह से मेरी बहन ने अपनी हंसती खेलती दुनिया खो दी। उद्धरण चिन्ह। पाखी रणविजय की तरफ देख रही थी, उसका पूरा चेहरा रोने की वजह से लाल हो चुका था, उसकी आंखें भी अब तक सो चुकी थी और जो कुछ कहने के लिए बेकरार थी, लेकिन ना जाने ऐसी कौन सी सी लग गई थी कि वह कुछ बोल ही नहीं पा रहे थे। वह बस एक चीज के पाती है, इसमें इसमें मैं कहाँ गई। जन विजय गुस्से में भरा हुआ उसके पास आता है और उसके मुंह को कसकर अपने हाथ में पकड़ते हुए, सभी जगहों पर तुम थी, बाकी सभी जगहों पर जब मैंने तुमसे शादी की तो तुम्हारा भाई मेरी बहन की जिंदगी में आया, जब मैंने तुम्हें लाड लडाया तुम्हारे भाई ने मेरी बहन के साथ धोखा किया, जब मैंने तुम्हारे साथ इस रिश्ते को आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हारे भाई ने मेरी बहन के सारे रिश्ते को खत्म कर दिया, तो तुम इसमें कैसे नहीं थी, बाकी हर जगह हर पल हर घड़ी तुम थी, तुम थी पाखी, तुम थी। उसकी पकड़ उसके चेहरे पर कुछ ज्यादा ही देसी, जिस वजह से पाखी को बोलने में तकलीफ हो रही थी, लेकिन फिर भी वह अपनी लड़खड़ाती हुई आवाज के साथ, तो अब तो अब आप क्या चाहते हो मुझसे, क्या करना चाहते हो आप मेरे साथ?
मैंने बताया ना, यही चाहता हूँ मैं, जो तुम्हारी आंखों में आंसू है ना, और ये तुम्हारे चेहरे का ये दुख, यही चाहता हूँ पाखी में सच में। तुमने मुझसे मेरी बहन को छीन लिया और मेरी बहन से तो उसकी सारी दुनिया को छीन लिया और तुम्हारे भाई ने उसे उसके परिवार को छीन लिया। जब तुम लोगों ने इतना बुरा किया मेरी छोटी सी मासूम से गुड़िया के साथ, तो तुमको ऐसा कैसे लग सकता है? पाखी कैसे तुम कुछ खुशियां डिस्टर्ब करती हो नहीं पड़ी, तुम कोई भी खुशियां डिस्टर्ब नहीं करती, तुम्हारे हिस्से में कुछ भी खुशी नहीं आ सकती और मैं ये शार्टी दूंगा कि अब तुम्हारी जिंदगी में कोई खुशी आएगी भी नहीं, अगर आएगी भी तो मैं उसको छीन लूंगा। ये बोलकर रणविजय फिर से पाखी को खुद से अलग कर देता है। बाकी खुद को संभालने के लिए उस टेबल पर रखी चेयर पर बैठ जाती है, क्योंकि उसके पैर पूरी तरह से जवाब दे चुके थे। उसे नहीं पता था कि वह कितनी देर तक सही से कर सकती है। वह अपना सिर नीचा कर लेती है और एक मरीन सी आवाज में, अगर रोशनी की तरह मैं भी प्रेग्नेंट हो जाऊं, क्या फिर भी आप मेरे साथ ऐसा ही व्यवहार करोगे या फिर भी आप मुझे अपनी ऐसे ही नफरत से भरी साइड दिखाओगे? रणविजय चलकर उसके पास आता है और कुर्सी के सामने अपने खुद को होने के बल बैठ जाता है। पाखी उसकी तरफ देखती है तो फिर और पीछे उसके फ्लैट पेट पर अपने हाथ को रखते हुए, ये तो सबसे बड़ी खुशी होती है बाकी एक लड़की की जिंदगी में। कहते हैं ना, एक लड़की तभी पूरी होती है जब वह माँ बनती है। उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी, उसका सबसे बड़ा सहारा। तो तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं इतनी बड़ी खुशी का भागीदार तुम्ही को बनने देता? भले ही से मेरा बच्चा होता लेकिन मैं उसको तुमसे छीन लेता, बाकी मैं उसको कभी भी तुम जैसी माँ तो नहीं देखा जिनको खुद की समझ नहीं है, जो खुद के पैरों पर खड़ी नहीं हो सकती, जिसको पैम्पर करने के लिए दो तीन लोग चाहिए, वह क्या एक माँ बनने का सुख डिजर्व करती है? क्यों, क्या कमी है मुझमें रणविजय, मैं क्यों इस सुख को नजर नहीं करती जिसमें एक माँ के साथ इतना बड़ा अन्याय किया है कि उससे उसकी सारी खुशियां छीन ली? तो तुम्हें लगता है कि भगवान तुम जैसी लड़की को इतनी बड़ी खुशी देगा? नहीं पाती वह तुम्हें कोई भी खुशी नहीं देखा। पाखी के थामे हुए आंसू अब छन छन उसकी आंखों से बहाने लग जाते हैं। रणविजय वहां से उड़ता है और चला जाता है। वही पाखी वहीं पर बैठी रहती है। अचानक से मौसम भी अपना रुख बदल देता है। जो अब तक शांत था वह अब तूफान करो ले चुका था। बहुत तेज बारिश शुरू हो जाती है और बाकी उसे बारिश में बैठी हुई थी। उसके दिमाग में बहुत सारे सवाल चल रहे थे, आखिर क्यों उसकी किस्मत में ऐसा क्यों लिखा। आज से सात साल पहले भी एक ऐसी ही काली रात थी जिसे उसका सबसे बड़ा नाइटमेयर बन गई और आज उसकी जिंदगी के सात साल बाद फिर से वैसे ही एक रात आई जो शायद उसकी जिंदगी भर का एक ऐसा जख्म बन गई जिसको वह कभी भर नहीं पाएगी। उसके मासूम से दिल में ऐसी चोट लगी कि शायरी अब वह संभाल पाए। पाखी के पैर खुद ब खुद ही वहां से उठते हैं। वह बस उसी सड़क पर चले जा रही थी। यह पूरा इलाका बहुत सारा संसार था। उसे खुद नहीं पता कि कब वो चलते चलते सड़क पर आ गई। तभी सामने से एक तेज रफ्तार स्पोर्ट्स कार आ रही थी, लेकिन बाकी का ध्यान नहीं था, इस वजह से वह स्पोर्ट्स कार से टकरा गई।
पाखी काफ़ी दूर जाकर गिरी। उसने बहुत ही सिक्योरिटी से अपने हाथ पेट पर हाथ रखे थे, जैसे वह इस हालत में भी अपने बच्चों को बचाने की कोशिश कर रही थी, जिसकी वह कर थी। वह शख्स वहाँ निकाल कर देखता है तो पड़ी पूरी तरह से खून में लटपट थी, उसके साथ से रुकने को तैयार थी। प्लीज़ चैनल को subscribe and like comment share please.